Hello friends, I am doctor Pankaj और आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो छत्तीसगढ़ के जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं उनमें फ़ी क्या है और छत्तीसगढ़ में बॉन्ड का क्या स्ट्रक्चर है। तो देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हमारे चैनल पे ना बहुत सारे प्लेलिस्ट हैं जिसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, तो आप जाके प्लीज़ उनको सारा देखिए तो आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अक्सर होता क्या है कि बच्चे मुझसे बहुत सारे डाउट्स पूछते हैं, बल्कि अगर वो मेरे सारे वीडियोस देख लेंगे ना तो उनके सारे डाउट ऑटोमेटिकली ही सॉल्व हो जाएंगे। और इसके अलावा हमारा एक फेसबुक ग्रुप भी है NEET UG GURU के नाम से, अगर आप चाहें तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं for latest information and MCQs। तो देखिए, जो छत्तीसगढ़ में सबसे पहला जो मेडिकल कॉलेज है वो है आपका AIIMS Raipur. तो AIIMS Raipur में जो सालाना फीस है ऑल इंडिया कोटा की, वो फीस है लगभग five thousand eight fifty six rupees। उसके बाद आप जब वहाँ पे एडमिशन लेते हैं तो एडमिशन के टाइम पे भी आपको पूरे के पूरे five thousand eight fifty six rupees college को पे करने पड़ते हैं। अब देखिए, जो एमसीसी की जो वेबसाइट है जहाँ पे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, वहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ AIIMS Raipur के अंदर जो मंथली हॉस्टल ड्यूज़ हैं वो ज़ीरो हैं। तो मुझे लगता है ये वहाँ पे मिस्टेक से प्रिंट हुआ होगा क्योंकि ज़ीरो कभी भी नहीं होंगे, पर हाँ जो भी होंगे दो सौ रुपये या फिर तीन सौ रुपये कुछ इस तरीके का होगा, पर काफ़ी कम होगा। पर मैं आपको एक बात फिर से बोल देना चाहता हूँ कि आप किसी भी मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल में रहिए, खाना पीना सब लगा के ना लगभग तीन हज़ार से पाँच हज़ार रुपये पर महीने का खर्चा आपका हॉस्टल का खाने पीने का आ ही जाता है। उसके बाद देखिए, एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है कि ये जो five eight sorry five hundred eight eight sorry five thousand eight hundred fifty six rupees जो है ना, ये जो फ़ी है ये पूरे एंटायर MBBS की है। मतलब जो पूरे MBBS का कोर्स है उसमें आपको इतनी ही फ़ी देनी है और ये फ़ीस ना रिफंडेबल नहीं होगी। आप अगर एम एम्स का जो कॉलेज है बीच में आप छोड़ भी देते हैं, MBBS पूरी नहीं भी करते, तो ये फ़ी आपको वापस नहीं मिलने वाली है। तो आप देख सकते हैं कि एम्स की फ़ी काफ़ी कम होती है हमेशा ही। पूरे के पूरे साढ़े चार साल के कोर्स की जो फ़ी है वो five thousand eight hundred fifty six rupees है ओनली। नेक्स्ट कॉलेज आपका आ, ये रायपुर वाला जो कॉलेज है काफ़ी फेमस कॉलेज है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू कॉलेज के नाम से इसको हम लोग जानते हैं जानते हैं। और इस कॉलेज में जो सालाना फ़ी है वो लगभग कितनी है, चालीस हज़ार रुपये। मतलब कि आपको हर साल चालीस हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने हैं फ़ी के तौर पे। पर जब आपका एडमिशन होगा तो एडमिशन के समय आपको पचास हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने होंगे। अब यहाँ पे जो मंथली जो हॉस्टल ड्यूज़ है वो दे रखा है तीन सौ रुपये, मतलब कि तीन सौ रुपये मंथली हॉस्टल ड्यूज़ है। ये मैं आपको बता दूं कि ये जो होगा ना, ये ये हॉस्टल की फ़ी होगी, जो हॉस्टल चार्जेस होते हैं। बट मेस के खाने का चार्जेस लगा के वो फिर से मैं बता दूं आपको तीन हज़ार से पाँच हज़ार के आसपास पर मंथ ये खर्चा आपका आएगा ही आएगा। वो हर मेडिकल कॉलेज में होता है, कहीं तीन हज़ार, कहीं ढाई हज़ार हो सकता है, साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार, इस तरीके से होता है।
नेक्स्ट है कि सपोज कीजिए कि इस कॉलेज में आपने एडमिशन ले लिया फर्स्ट काउंसलिंग में, उसके बाद आपको सेकंड या थर्ड राउंड काउंसलिंग में कोई और कॉलेज अलॉट हुआ, तो आप इस कॉलेज से रिजाइन करोगे, तो उस केस में आपने जो फ़ी दी है, कितनी फ़ी दी थी, पचास हज़ार रुपये जो फ़ी दी थी, उस फ़ी में से आपके चार हज़ार रुपये माइनस कर दिए जाएंगे, मतलब कि आपको लगभग छियालीस हज़ार रुपये ही वापस किए जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट है कि भाई एक स्पेसिफिक पेनल्टी भी यहाँ पे दी हुई है कि अब सपोज कीजिए आपने इस कॉलेज में एडमिशन ले लिया, उसके बाद आपने फाइनल राउंड जो था काउंसलिंग का, उसके बाद कॉलेज से MBBS की सीट से रिजाइन कर दिया, मतलब आपने वो सीट उस साल ख़राब कर दी, तो उस केस में आपको 25 लाख रुपए कॉलेज को पे करने पड़ेंगे पेनल्टी के तौर पे। ओके, नेक्स्ट है आपका Chhattisgarh institute of medical sciences जो बिलासपुर के अंदर है। देखिए यहाँ जो सालाना फीस है वो भी पहले जितनी रायपुर में थी उतनी ही थी, लगभग चालीस हज़ार रुपये के आसपास आपको कॉलेज को पे करना है और एडमिशन के समय आपको कॉलेज को पचास हज़ार रुपये की फ़ी आपको कॉलेज को पे करनी है। अब यहाँ पे भी जो मंथली हॉस्टल ड्यूज़ हैं वो लगभग चार सौ रुपये दिए हुए हैं, बट मैं वही बोलूँगा कि हॉस्टल का खर्चा तीन से पाँच हज़ार के आसपास आने वाला है। अब यहाँ पे भी सेम रूल है, अगर आप सेकंड या थर्ड राउंड की काउंसलिंग में अगर आपको कोई नया कॉलेज अलॉट होता है और अगर आप इस कॉलेज से रिज़ाइन करते हैं तो उस केस में आपकी जो फ़ी थी, जो आपने फिफ्टी थाउजेंड जो कॉलेज को पे की थी, उसमें से आपके चार हज़ार रुपये काट लिए जाएंगे और छियालीस हज़ार रुपये आपको वापस कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पे स्पेसिफिक पेनल्टी के बारे में क्या लिखा हुआ है, देखिए स्पेसिफिक पेनल्टी जो है मैं आपको बता दूं, चाहे छत्तीसगढ़ में किसी भी कॉलेज की दी हो, जो भी दी हो, बट वहाँ जो गवर्नमेंट की ना हर कॉलेज के लिए सेम ही है, और वो है कि अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको 25 लाख रुपए कॉलेज को पे करने पड़ेंगे। अगर आप वहाँ पे MBBS में एडमिशन ले लेते हैं और बीच में MBBS पूरी होने से पहले कोर्स से रिज़ाइन करते हैं, बीच में कोर्स को छोड़ते हैं, मतलब कि उस सीट को ख़राब करते हैं, तो उस केस में आपको 25 लाख रुपए अनरिजर्व कैटेगरी के बच्चे को उस स्टेट को, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को पे करने होंगे। और वहीं अगर वो बच्चा रिजर्व कैटेगरी का है तो उसको 20 लाख रुपए पे करने पड़ेंगे। और क्या पे करना पड़ेगा, वो जो ट्यूशन फीस आती है ना सालाना, सालाना जो हर साल की जो चालीस हज़ार रुपये जो ट्यूशन फीस आ रही है वो भी आपको कॉलेज को पे करनी पड़ेगी। तो ये बात आप हमेशा ध्यान रखें। नेक्स्ट है आपका गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अंबिकापुर, ये अंबिकापुर के अंदर है और यहाँ भी जो एनुअल फ़ी है ऑल इंडिया कोटा के स्टूडेंट के लिए वो चालीस हज़ार रुपये सालाना है, मतलब एक साल में आपको चालीस हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने हैं और एडमिशन के टाइम के पे आपको फिर से पचास हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने होंगे। यहाँ भी जो मंथली हॉस्टल ड्यूज़ है वो तीन सौ रुपये है और खर्चा वही आएगा आपका हॉस्टल का खाने का मिला के तीन से पाँच हज़ार का। और यहाँ पे भी अगर आप सेकंड या थर्ड राउंड में इस कॉलेज से रिज़ाइन करते हैं, अगर आपको रीएलोकेट होती है सीट, तो उस केस में जो आपने जो पचास हज़ार रुपये जो फीस दी है उसमें से चार हज़ार रुपये फीस काट के छियालीस हज़ार आपको वापस कर दिए जाएंगे। और जो स्पेसिफिक पेनल्टी है वो पूरे छत्तीसगढ़ में एक ही है कि अगर आप जनरल कैटेगरी के, अनरिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो आपको 25 लाख रुपए छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को पे करने होंगे। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी के हैं तो आपको 20 लाख रुपए छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को पे करने होंगे। उसके साथ जो ट्यूशन फ़ी है वो भी आपको पे करनी होगी। तो इसलिए एक बार एडमिशन लेने के बाद आदमी यहाँ पे आराम से इतनी आसानी से जो है MBBS की सीट नहीं छोड़ सकता है। अगला जो कॉलेज है, बड़ा ही लंबा नाम है, ये राजनंद गांव में कॉलेज है। तो ये जो राजनंद गांव के अंदर जो ये कॉलेज है, यहाँ भी जो आपकी जो फ़ी है वो सालाना फ़ी लगभग है छियालीस हज़ार रुपये। जो पहले जो रायपुर में, बिलासपुर में जो पचास हज़ार रुपये थी वो यहाँ पे, सॉरी चालीस हज़ार रुपये थी, वो यहाँ पे छियालीस हज़ार रुपये दे रखी है। और यहाँ भी एडमिशन के समय पे आपको पचास हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने होंगे। और यहाँ जो मंथली हॉस्टल ड्यूज़ है वो टू नाइन्टी टू रुपीज़ है, वो इसमें फिर से खाने का पैसा लगा के तीन से चार हज़ार रुपये खर्चा आ जाएगा। और यहाँ भी अगर आप सेकंड या थर्ड राउंड में अगर आपको कोई नया कॉलेज अलॉट होता है और आप इस कॉलेज से रिज़ाइन करते हैं तो उस केस में चार हज़ार रुपये आपको जो आपकी फ़ी आपने दी है, जो आपने कॉलेज को जो छियालीस हज़ार रुपये जो पे किए हैं उसमें से चार हज़ार रुपये काट के बाकी के पैसे आपको वापस कर दिए जाएंगे। और जहाँ तक पेनल्टी की बात है तो मैंने बोला है पूरे छत्तीसगढ़ में पेनल्टी सेम है। अगर आप MBBS के कोर्स को बीच में छोड़ते हैं या MBBS की सीट ख़राब करते हैं फाइनल राउंड ऑफ काउंसलिंग के बाद, तो अनरिजर्व कैटेगरी के बच्चे को जो है पच्चीस लाख रुपए का पे करना पड़ेगा और रिजर्व कैटेगरी के बच्चे को बीस लाख रुपए पे करने होंगे। उसके साथ साथ ट्यूशन फ़ी जो है वो भी आपको पे करनी पड़ेगी। नेक्स्ट कॉलेज आपका late B R K M government medical college Jagdalpur, ये जगदलपुर के अंदर है। और यहाँ जो ऑल इंडिया कोटा के जो स्टूडेंट की फ़ीस है वो पचास हज़ार रुपये सालाना है और एडमिशन के समय भी उसको पूरे पचास हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने होंगे। यहाँ जो मंथली हॉस्टल ड्यूज़ है वो लगभग इक्कीस सौ रुपये है। अब देखिए यहाँ पे चाहे इक्कीस सौ रुपये दिया हुआ है, पर, पर मैं तब भी बता दूँ आपको कि जो मंथली जो हॉस्टल ड्यूज़ है ना, जिसमें कि अगर आप मेस का चार्ज लगा लेंगे तो वो लगभग तीन से पाँच हज़ार रुपये ही रहने वाला है पर मंथ। उसके बाद है आपका कि अगर यहाँ भी आपको सेकंड या थर्ड राउंड काउंसलिंग में कोई नया कॉलेज अलॉट होता है और आप इस कॉलेज से रिज़ाइन करते हैं तो उस केस में आपने जो उनको फ़ी दी है, जो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की जो आपने कॉलेज को फ़ी पे की है, उसमें से चार हज़ार रुपये काट लिए जाएंगे और आपको छियालीस हज़ार रुपये वापस कर दिए जाएंगे। और जहाँ तक पेनल्टी की बात है, यहाँ पर भी पेनल्टी सेम ही है जो कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की है, वही के पच्चीस लाख रुपये देने हैं आपका अनरिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट को और 20 लाख रुपए देने पड़ेंगे आपका जो रिजर्व कैटेगरी का स्टूडेंट है उसको with tuition fee. Tuition fee भी आपको लौटानी होगी। नेक्स्ट कॉलेज है late Shri Lakhiram Agarwal medical college, ये रायगढ़ के अंदर है। तो इस कॉलेज में क्या है, आपकी जो एनुअल फ़ी है वो लगभग कितनी है, चालीस हज़ार रुपये है सालाना। और इस कॉलेज में जो एडमिशन के टाइम पे आपको पचास हज़ार रुपये कॉलेज को पे करने पड़ेंगे। यहाँ जो मंथली हॉस्टल ड्यूज़ है लगभग पाँच सौ रुपये दिखा रखा है। और यहाँ भी यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अगर सेकंड या थर्ड राउंड की काउंसलिंग में अगर आपको फिर से कोई दूसरे कॉलेज में कोई MBBS की सीट रीलोकेट होती है तो उस केस में आपने जो सैलरी, जो यहाँ पे जो पैसे दिए हैं, फ़ी जो दी है, उसमें से फाइव थाउजेंड रुपीज़ काट के बाकी के पैसे आपको वापस कर दिए जाएंगे। और जहाँ तक स्पेसिफिक पेनल्टी की बात है तो यहाँ भी अनरिजर्व कैटेगरी वाले स्टूडेंट को पच्चीस लाख रुपए और रिजर्व कैटेगरी वाले स्टूडेंट को दो बीस लाख रुपए पे करने होंगे विद ट्यूशन फ़ी। तो ये यहाँ का बॉन्ड स्ट्रक्चर है। अब हम जो छत्तीसगढ़ का एक और बॉन्ड है उसको हम देख लेते हैं कि जो अगर आपने छत्तीसगढ़ से MBBS की परीक्षा MBBS की पढ़ाई की है तो MBBS पूरी करने के बाद दो साल के लिए, पूरे दो साल के लिए आपको छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट में जॉब करनी पड़ेगी। आप छत्तीसगढ़ स्टेट को छोड़ के नहीं जा सकते जब तक आप दो साल की जॉब कंप्लीट नहीं करेंगे, वो आपको आपके सर्टिफिकेट्स पूरे नहीं हैंड ओवर करेंगे। अब एक बात है कि सपोज कीजिए आप बॉन्ड दो साल का बॉन्ड नहीं करना चाहते तो उस केस में क्या करना होगा, आप बॉन्ड को तोड़ सकते हैं, बट उस केस में जो जनरल कैटेगरी के जो जो स्टूडेंट्स हैं उनको पच्चीस लाख रुपए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को पे करने होंगे और जो आपका जो रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उनको बीस लाख रुपए स्टेट को पे करने होंगे, तभी इस बॉन्ड को आप लोग ब्रेक कर पाएंगे। अच्छा, इसमें एक बात और लिखी है कि अगर ये बॉन्ड करने के दौरान आप पीजी की परीक्षा देते हैं और पीजी की परीक्षा में आपको एमडी या एमएस मिल जाती है तो उस केस में आप एमडी एमएस करने जा सकते हैं, बट एमडी एमएस करने के बाद वापस लौट के आपको दो साल की वो जो जॉब है वो तो पूरी करनी ही पड़ेगी। फॉर एग्जांपल सपोज कीजिए आप वहाँ MBBS कंप्लीट कर ली, उसके बाद आप वहाँ पे जॉब कर रहे थे, आपने एक साल जॉब की और उसी के बाद आपने पीजी की परीक्षा दी और आपको पीजी में आपका सिलेक्शन हो गया, तो आप पीजी करने चले जाइए, पीजी करके आइएगा, उसके बाद जो बची एक साल की जॉब है वो आपको आके वापस पूरी करनी पड़ेगी, तभी वो बॉन्ड कंप्लीट माना जाएगा। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। Thanks for watching my video.